Good morning class third. तो आज आप लोगों का कंप्यूटर्स का टर्न है। लास्ट वीडियो में हम अपना lesson number introduction to computer हम इसमें इसे स्टार्ट हम कर चुके हैं। ठीक है तो इसमें हमने देखा था कि अभी तक हमने ये देखा कि कंप्यूटर आपका क्या है, एक इलेक्ट्रॉनिक मशीन है। ठीक है, फोर मेन पार्ट्स इसके हमने देखे थे इसमें कि कौन कौन से हैं, मॉनिटर है, कीबोर्ड है, माउस है, आपका सीपीयू है। आज ये आपने प्रीवियस क्लासेस में पढ़ चुके हैं कि मॉनिटर क्या है, आपको रिजल्ट दिखाता है, कीबोर्ड क्या आप टाइपिंग करते हैं, माउस से आप क्या करते हैं, मूविंग करते हैं, सीपीयू हमारे जो सेंट्रल प्रोसेसिंग यूनिट है आपका जो सीपीयू है वो सभी कैलकुलेशन को करता है। इसके अलावा हम आज करेंगे पेज नंबर टू है आपका अदर डिवाइसेस ऑफ कंप्यूटर, यानी कि जो ये फोर मेन पार्ट्स है ये तो आपको कंप्यूटर के रन करने के लिए आपको चाहिए ही चाहिए। इसके अलावा भी कुछ डिवाइसेस हैं, कुछ उपकरण हैं कंप्यूटर में जिसकी मदद से हम अपना एक्स्ट्रा काम क्या-क्या हम कर सकते हैं। Modern computers are not limited to only four devices. Many other devices can be connected with them. Following are the devices that are commonly connected to computer. अब देखिए चार तो मेन पार्ट्स आपको पता है, मॉनिटर है, कीबोर्ड है, सीपीयू है एंड आपका माउस। ठीक है, इनके अलावा जो अदर पार्ट्स हैं जिनकी मदद से हम क्या करते हैं कंप्यूटर में उसे कनेक्ट करके हम आ, अपने काम कर सकते हैं। तो वो कौन-कौन से डिवाइसेस हैं जिसकी मदद से हम कंप्यूटर में कनेक्ट करके जोड़ के अपने काम को कर सकते हैं। पहला है आपका देखिए प्रिंटर। प्रिंटर आप सभी को पता है, लास्ट क्लासेस में भी हमने आपने देखा था कि ऑफिस में आपका जैसे देख पाते हैं आप, घर में भी बहुत सारे लोग प्रिंटर का इस्तेमाल करते हैं, ऑफिसेज हैं, स्कूल्स हैं, तो प्रिंटर बहुत आ, की मदद से आप क्या करते हैं, कोई भी चीज़ अगर आप प्रिंट आउट करना चाहते हैं तो आप इसकी मदद से आप कर सकते हैं। अब printer prints the data on the paper, ये आपको पता है कि जो प्रिंटर होता है जो भी चीज़ आप किसी भी डाटा या कोई भी चीज़ आप प्रिंट करना चाहते हैं उसका आ, क्या तो क्या होता है, प्रिंटर आपको सेम एज इट इज़ आपको डाटा आपके पेपर में प्रिंट आप आउट करके आपको देता है। अब देखिए जैसे railway reservation tickets that you get at the railway station are printed are printed using printer. अब रेलवे स्टेशन में आप जाते हैं या आप कोई शॉप में जाते हैं तो वहाँ पे भी जो आपके बिल्स होते हैं, टिकट्स होते हैं, प्रिंटर की मदद से ही क्या करते हैं आपको प्रिंट करके आपको देते हैं। ठीक है, तो प्रिंट आउट करने के लिए, प्रिंटिंग करने आ, करने के लिए, छपाई करने के लिए आप क्या इस्तेमाल कर सकते हैं, प्रिंटर का इस्तेमाल कर सकते हैं। ठीक है, तो आप इसे कंप्यूटर में कनेक्ट करके आप आ, कोई भी चीज़ प्रिंट आउट आप प्रिंटेड की मदद से कर सकते हैं। तो ये इतना नेसेसरी नहीं है, लेकिन अगर आपको ज़रूरत होती है तभी आप अपनी ज़रूरत के अकॉर्डिंग इसको लेते हैं। कोई प्रिंटिंग आपको काम ज़्यादा होता है, ठीक है, तो आप रेगुलरली किसी को चाहिए, लेकिन अदरवाइज़ ये अदर डिवाइसेस में आपका आता है। ये फोर, ये मेन पार्ट आपका कंप्यूटर का नहीं है। तो ये बात आपने ध्यान रखनी है कि फोर मेन पार्ट्स कौन से होते हैं, अदर डिवाइसेस कौन से होते हैं। ठीक है, इसके बाद है आपका हार्ड डिस्क। अब इस तरीके की देखिए हार्ड डिस्क होती है, ये आपका प्रिंटर है। ठीक है, बहुत बच्चों ने देखे भी होंगे कि प्रिंटर, हार्ड डिस्क। अब हार्ड डिस्क क्या होता है आपका, देखिए hard disk store Large amount of data in it. It remains fixed within the CPU box, so it cannot be seen from outside. Example क्या है इसके? Photos, movies, song, pictures, programs etcetera are stored on hard disk. अब हार्ड डिस्क क्या होती है? कोई भी डाटा आपका कंप्यूटर का होता है, इस हार्ड डिस्क में आप क्या करते हैं, उसे स्टोर कर लेते हैं ताकि आप फ्यूचर में उसको देख सकें। और ये सीपीयू के ही अंदर फिक्स्ड होता है, जिसे आप क्या कर पाते हैं, देख नहीं पाते हैं। तो कौन कौन सा डाटा है जो आप अपने हार्ड डिस्क में स्टोर कर सकते हैं, जैसे आपकी फ़ोटोज़ हो गई, मूवीज़ हो गई, सॉन्ग्स हो गए, पिक्चर्स हो गए, प्रोग्राम्स आपके हैं, ठीक है। तो ये सभी चीज़ें आप अपने हार्ड डिस्क में, क्योंकि जो इसका अमाउंट, जो ये इसकी कैपेसिटी होती है, यानी कि किसी भी जो काफ़ी ज़्यादा डाटा है, इसकी कैपेसिटी इतनी ज़्यादा है कि ये काफ़ी ज़्यादा अमाउंट में आपके डाटा को स्टोर कर सकता है। आप देखते हैं जैसे आपके घरों में अलग अलग रूम में अलमीरा होती है, आप देखते होंगे किसी रूम में थोड़ी छोटी है, किसी रूम में थोड़ी बड़ी है, ठीक है। तो आप देखते हैं कि जो छोटी वाली जो अलमीरा है उसमें आपको कम ही सामान आएगा, ठीक है, और जो बड़ा आपका साइज़ होगा अलमीरा का उसमें ज़्यादा आएगा। तो सेम इसी तरीके से जितने ज़्यादा स्टोरेज पावर उसमें होगी उतना ज़्यादा आप अपना डाटा क्या कर सकते हैं, उसमें स्टोर आप कर सकते हैं, ठीक है। तो आज आपने ये अदर डिवाइसेस के दो दो एग्जाम्पल्स आप पढ़ेंगे, प्रिंटर एंड आपका hard disk. So thank you class.